वल गाईज तो मैं हूँ रोकी और आप देख रहे हैं Elite Mania Original और गाईज वीडियो के अंदर मेरे पास आपके लिए WWE के काफी सारे मेजर अपडेट हैं गाईज WWE के Royal Rumble के Fallout Raw के बाद WWE के Monday Night Raw के विवर सिब सामने आचुकी गए इस इपने McMahon के WWE के क्विट करने को लेकर बैक स्टेज पर बहुत बड़ा खुलासा हो चुका है रोयल रंबल पर ब्लड लाइन के सैमी जेन पर अटैक करने के बाद सैमी जेन ने उनके फ्यूचर को रिविल कर दिया है और गाई डबल डबल के रेसल मिनिया पर का गो हम एडिसन रोग कराया था तो गाई यहां पर डबल डबली के 30 एर अनवर्सरी रोग को करीबन 2.3 मिलियन बिवर्सिप मिले थी जो कि डबल डबली की वन अब दा हाइस बिवर्सिप थी और गाई लाश्ट वीक डवली डवली के 30 एर अनवर्सरी रोग को करीबन 2,3-4 मिलियन लोगों ने देखा था बढ़ गाई यहीं अभी सब्दे जब डवली के रोयल रंबल का फॉल आउट रा हुआ है तो गाई डवली के रोयल रंबल की फॉल आउट रा होने के बाद दी WWE के Monday Night Raw की विवर्शिप गिर जो कही गए जहां पर इस अपते WWE के Monday Night Raw सो को मात्र 2.1 मिलियन लोगों ने देखा है और guys, WWE के कल हुए Monday Night Raw की विवर्शिप है 2.1 मिलियन जो की लास्ट वीक के मुकाबले काम है बढ़ guys, जहां तक बात रही 18x49 डेमोगराफी फिगर की तो guys, 18x49 डेमोगराफी फिगर के अंदर WWE के 30 year anniversary RAW के रेटिंग टी 0.7 तो guys, वहीं 18x49 डेमोगराफी फिगर के अंदर WWE के कल हुए RAW के रेटिंग टी 0.64 और guys, यहां पर डेमोगराफी फिगर के अंदर भी WWE के इस सब्दे का Monday Night Raw सो लाश्ट वीक के मुकाबले फ्लॉप रहा है वल गाइज ये तो बात भी Monday Night Raw के भी वर्षिप की बड़ गाइज चलिए अब आगे बढ़ताओं बात करते हैं Sammy Jane और Bloodline की वल गाइज जैसा कि हम लोगों ने Royal Rumble पर दिखा WWE के Royal Rumble के एंडिंग के उपर Roman Nix ने Sammy Jane पर उनका Heel Turn कर दिया था और गाइज यहाँ पर अभी सिच को लेकर तगडिर रूमर चल लही गए कि WWE के Elimination Chamber Pay-Per-View के में इवेंट के उपर Sammy Jane possibly चैलेंज करेंगे Roman Nix को for the WWE Undistributed World Championship बड़ गाइज यहीं अभी समी रूमर्स की बात इस हबते Sammy Jane ने Social Media के उपर Bloodline Fiction के सारे पिक्चर को Trace Can के अंदर फेक दिया है और गाइज जैसा कि आप लोग इस पिक्चर में देख सकते हूँ इस पिक्चर के अंदर Sammy Jane Bloodline के साथ उनकी सभी Memorage को मिरा रहे गए और गाइज Sammy Jane ने Bloodline के सारे पिक्चर को Trace Can के अंदर फेक दिया है और गाइज यहाँ पर Sammy Jane के इस हरकत के बाद अब Sammy Jane ने ये Officially क्लियर कर दिया है कि वो अब Bloodline के साथ काम नहीं करने वाले के और गाइज Possibly Elimination Chamber के उपर फैंस को Roman Reigns और Sammy Jane का मैच देखने को मिल सकता है वल गाइज अब ये तो आने वाला टाइम बताएगा कि Elimination Chamber पर Sammy Jane और Roman Reigns का मैच होता है या नहीं बढ़ गाइज जहां तक बास रही WWE की तो गाइज यहीं अभी सबते WWE के अंदर से इस्टेपनी मिक्मैन के कंपनी को लीप करने को लेकर Wrestling Observer की तरफ से बहुती इंटरस्टिंग अप्टोरिट सामने आ रही गए जहां पर इस अपते Wrestling Observer का ये कहना है कि WWE के बैस स्टेज के उपर लोग इस्टेपनी मिक्मैन को बहुत यहादा पसंद करते गए और गाइज यहाँ पर WWE के बहुत सारे wrestler और officials का ये मानना है कि विस्टेपनी मिक्मैन के WWE में return होने के region के वजह से इस्टेपनी मिक्मैन ने mainly WWE को quit किया है क्योंकि यहाँ पर लोगों का ये मानना है कि विस्टेपनी मिक्मैन के WWE में return होने के बाद इस्टेपनी मिक्मैन को उनके position से demotate किया जाता था और गाईज यहाँ पर Vince McMahon के return होने के बाद Stepney McMahon के उनके position से हटा गे इसी छोटे मोटे position पर डाला जाने वाला था और गाईज क्योंकि Stepney McMahon ओरिजिनली कभी भी WWE के अंदर WWE के साथ काम नहीं करना चाहती थी तो गाईज इसलिए जब Stepney McMahon को ये बात मालूम चली कि Vince McMahon कमपनी के उपर return कर रहे गे तो गाईज यहाँ पर Stepney McMahon ने जान भूच कर कमपनी को लीप कर दिया क्योंकि गाईज यहाँ पर Stepney McMahon को ये बात और लड़ी मालूम थी यागर Stepney McMahon कमपनी पर रूखती भी गे तो गाईज विस McMahon के return होने के बाद Stepney McMahon को उनके position से हाटाया जाने ही वाला है और गाईज यहाँ पर Stepney McMahon उनकी बेश्टी सहने से पहले ही कमपनी को उनके धम पर लीप कर चुके गए वल गाईज आपको इसी story पर क्या कहना है आप लोग मुझे comment करके जरूर बताएगे बढ़ गाईज चलिए अब आगे बड़तावर बात करते हैं और गाईज डबली डबली के biggest franchise superstar जान सीना की वल गाईज बात करें यहाँ पर जान सीना की तो गाईज यहीं अभी सबते जान सीना के डबली डबली के रसलमेनिया 39 पर अपियर होने को लेकर और गाईज यहाँ पर हालिबुड के अफ्कमिंग मॉ sell के लिए जान सीना ऑश्टेलिया के अंदर सूटिंंग करने वाले के और गाईज क्योंकि यहाँ पर जान सीना के मॉ बात सूटिंग अग्रे महिनेस सुरू होने वाले के विल गाईज अब ये तो आने वाला टाइम बताएगा कि जॉन सीना रिसलमेनिया पर अपियर नहीं होते गए बढ़ गाज अगर जॉन सीना रेशल्मेनिया पर रिटन होते गें तो आप लोग रेशल्मेनिया पर जॉन सीना का मैश किसके साथ देखättा चाहोगे आप लोग मरें कॉमंट करके जीरूर बताईगे बढ़ गाज अब आजके इस वीडियों बस इतना ही मैं मिलता हूँ आप से अपने अगले वीडियो में बढ़ गाई तब तक ये लिए गुड़ बाई, गुड़ नाइट, एन बैंग